नमस्कार बहुत स्वागत है आपका बिहारी नियूज में मैं हूँ आपके साथ अभेवी साल बिहार को इस साल 54 ओवर ब्रीज सरकों की सोगात मिल सकती है अगर सब कुछ सरकारी घोसना का इसाब से चला तो लंबे समय से सरक जान की समस्था से जूज रहे दर्भंगा शहर के लोगों को सरक जान से सुटकारा मिल जाएगी पत निर्मान मंतरी नितिन नवीन ने कहा कि अगले वित्या वर्स में राज्य सरकार 54 ओवर ब्रीज बनाने जा रही है इसमें दर्भंगा सहर के साथ ओवर ब्रीज सामिल है उन्होंने स्विकार किया कि दर्भंगा सहर के लिए ओवर ब्रीज की ओजिना पुरानी है लेकिन तक्निकी समस्थाओं के वज़ा से अब तक निर्मान कारे पूरा नहीं किया जा सका है उन्होंने कहा कि निर्मान के लिए अगले तीन महीने में प्रसासने की स्कृति मिल जाएगी बताया जा रहा है कि चार साल पहले रेलवे ने औरोबी की स्कृति दी थी लेकिन अब तक निर्मान ना होने के कारण नगर के लोगों को काफी परिषानी हो रही है लोग 24 घंटे जाम की समस्या से परिशान रहते हैं दरभंगा में ये आरोबी, दोनार, यूजियम, गूम्ती, दिल्ली मोर के निकट के रेल फाटकों के अलावा अन्न हिस्ते में बनेंगे वही जलसन साधर मंत्री संजय जहा ने विधायक विजय कुमार सिंग के एक प्रस्न के जवाब में बताये कि विभाग में इंजिनियरों की कमी है उन्होंने बताये कि कुल 355 स्विक्रित पद के एवज में सिर्फ 260 इंजिनियर ही कार्यत है बिहार लोक सेवा आयोग में इस समय इंजिनियरों का साक्षातकार चल रहा है अप्रेल तक विभाग को अपैक्षित संख्या में इंजिनियर मिल जाएंगे मिली जनकारी के मुदाबिक और अंगाबाद में एक्जिकीटूब इंजिनियर के पास पद है इनमें से सिर्फ एक पद्रिक्त है नई भाली होने के बाद यह कमी भी पूरी हो जाएगी भवन निर्मान मंत्री डॉक्टर असोप चौधरी ने राज़त के भाई विरेंदर के एक अल्प सुचित के जवाब में कहा कि नौबतपूर, निर्मली, मज़ौल, बगहा, वैसाली, गोपाल गंज, तेगरा, और अंगाबाद, कौवाकॉल और लखी सराय में जल्द ही आई टी आई भाउनों का निर्मान कर लिया जाएगा बताय जा रहा है कि इन जगों पर भाउन निर्मान की योजना पिछले तीन वर्सों से लंबित है आपको बता दें कि बिहार में लोगों को जाम की समस्य से छुटकारा दिलवाने के लिए सरकार के द्वारा सभी सार्थक कदम उठाय जा रहे हैं हलाकि अभी सच है कि भले ही बिहार में सरको और ओर ब्रीज का जाल बिच गया है लेकिन इसके बावजूद लोग जाम से परिसान रहते हैं अभी हाली में कुछ दिनों पहले एक खबर आई थी कि विक्रम शिला सेतु के समानांतर फोर लेन पूल का निर्मान प्रदान मंत्री पैकेज 2015 के तहत किया जाएगा आपको बता दें कि प्रदान मंत्री मोधी ने पिछले साली इसके निर्मान का शिला न्यास किया है अगले तीन माह में निविदा की प्रक्रिया पूरी कारेश शुरू करने का लक्ष निर्धारित किया गया है प्राप्त जानकारी के मुदाबिक पूल निर्मान से विक्रम सिला सेतु के उपर लगने वाले जाम से मुक्ति मिलेगी दरसल विक्रम सिला पूल पर गाडियों का लोड बहुत जादा बढ़ गया है पूल दो लेन का होने के कारण कहल गाओं से लेकर पूर्निया तक अक्सर जाम लगा रहता है समानांतर पूल बनने से ना केवल जाम से मुक्ति मिलेगी बलकि उत्तर विहार के सिमांचल का जारखंड और पस्यम बंगाल के साथ सरक संपर्क बहतर हो सकेगा इसका सकरात्मक प्रभाव सहर के विवसाय और विकास पर भी पड़ेगा बता देगी विक्रम सिला सेतु भारत में पानी का पांचवा सबसे बड़ा पूल है कुल मिलाकर देखा जाए तो बिहार में नई सरक और पूलों के निर्मान कारे में तेजी लाने के लिए बिहार सरकार प्रयासरत है और सरकार द्वारा तमाम घोसनाय भी हो रही है हाला कि अब देखना दिलचस्प होगा कि इन घोसनाओं के नुरूप कारे हो पाते हैं या नहीं अगर सब कुछ सरकारी घोसनाओं के नुरूप रहा तो बिहार में जल्द ही लोगों को जान कित समस्साओं से छुटकारा मिल सकती है तो अभी के लिए वास इतना ही बिहार की हर छोटी बारी खबरों से रूबरू रने के लिए देखते रहे बिहारी नियूज धन्यवाद